दोस्तों, आज हम बात करेंगे अलंकार की। जो यंत्र काव्य की सुंदरता बढ़ाते हैं उन्हें अलंकार कहा जाता है। जिस प्रकार से नारी अपनी सुंदरता बढ़ाने के लिए आभूषणों को धारण करती है, उसी तरह काव्यों की सुंदरता बढ़ाने के लिए अलंकारों का प्रयोग किया जाता है। अलंकार के तीन प्रकार होते हैं। पहला है शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभय अलंकार। पहले हम बात करते हैं शब्दालंकार की। शब्दालंकार दो शब्दों से मिलकर बना है, शब्द प्लस अलंकार, जिसके दो रूप होते हैं, ध्वनि और अर्थ। शब्दालंकार के छह प्रकार होते हैं, जिन्हें हम इन नामों से भी जानते हैं: अनुप्रास अलंकार, यमक अलंकार, पुनरुक्ति अलंकार, वीप्सा अलंकार, वक्रोक्ति अलंकार और श्लेष अलंकार। बात करते हैं हम पहले अनुप्रास अलंकार की। अनुप्रास शब्द दो शब्दों से मिलकर बना है, अनु प्लस प्रास, जिसमें अनु का अर्थ है बार बार और प्रास का अर्थ है वर्ण। जब किसी शब्द का बार बार प्रयोग किया जाए और उस शब्द से जो चमत्कार होता है उसे हम अनुप्रास अलंकार कहते हैं। जैसे जन रंजन मंजन दनुज मनुज रूप सुर भूप, इसमें एक ही वर्ड देखिए बार बार भी आए हैं, इसलिए इसे अनुप्रास अलंकार भी कहते हैं। बात करते हैं हम दूसरे यानी यमक अलंकार की। यमक का अर्थ है दो। जब किसी शब्द को दो से अधिक बार प्रयोग में लाया जाए और हर बार उसका अर्थ अलग अलग आए, वहाँ पर यमक अलंकार होता है। जैसे कनक कनक ते सौ गुनी, मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए वा पाए बौराए। ये हो गया यमलक यमक अलंकार। तीसरा है पुनरुक्ति अलंकार। जब कोई शब्द दो बार दोहराया जाता है वहाँ पर पुनरुक्ति अलंकार होता है। चौथा अलंकार है वीप्सा अलंकार। भावों को प्रभावशाली रूप से व्यक्त करने के लिए शब्दों को पुनरा शब्दों की पुनरावृत्ति को ही वीप्सा अलंकार कहते हैं। बात करते हैं हम पांचवें यानी वक्रोक्ति अलंकार। जहाँ पर वक्ता द्वारा बोले गए शब्द शब्दों को श्रोता अलग अलग अर्थ निकाले उसे वक्रोक्ति अलंकार कहते हैं। जैसे रुको मत जाने दो या दूसरा रुको मत जाने दो। छठा है श्लेष अलंकार। जहाँ पर कोई एक ही शब्द जहाँ पर कोई शब्द एक ही बार बार आए वहाँ पर उसके अर्थ अलग अलग आए उसे श्लेष अलंकार कहते हैं। जैसे रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। दोस्तों, अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए। इसका नेक्स्ट पार्ट ज़रूर देखना ना भूलिए, जिसमें हम बात करेंगे अर्थालंकार और उसके विभिन्न प्रकारों की। Thank you.